I P L दो हज़ार इक्कीस के प्लेऑफ्स में पहुंचने वाली चार टीमों की बातचीत चल रही है और आज के एपिसोड में बात करते हैं royal challengers bangalore के बारे में। एक ऐसी टीम, एक ऐसी फ्रेंचाइजी जिसकी कहानी सादी नहीं रही है कभी भी और इसलिए इनके फैंस हमेशा किसी भी परिणाम के लिए तैयार रहते हैं। इस सीजन लेकिन खुश होंगे अपनी टीम के प्रदर्शन से। एक बार फिर से तीसरे स्थान पर रहकर क्वालिफाई किया है आरसीबी ने इस सीजन, लेकिन कुछ अलग बात रही है इस टीम के बारे में। सबसे पहले जब लीग की शुरुआत से पहले जो ऑक्शन हुआ था उसमें काफी बड़े नए नाम जुड़े। यूएई लीग की शुरुआत से पहले और नए नाम जुड़े टीम के साथ, लेकिन सवाल हमेशा यही रहता है कि क्या उन नए खिलाड़ियों के आने से टीम और मजबूत हुई है? हमारी माने तो हाँ, और वो प्रदर्शन में भी देखने को मिला है टीम के, जिसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले कप्तान के इर्द गिर्द जो भावनाएं रही हैं, जब virat kohli ने यह ऐलान किया कि आरसीबी के लिए बतौर कप्तान ये उनका आखिरी सीजन होगा, तब से मानो टीम के इर्द गिर्द जो भावनाएं रही हैं वो बिल्कुल बदल गई हैं और और ज्यादा जागरूक हो गई हैं। हमेशा इमोशंस हाई रहेंगे किसी भी टीम में जहां virat kohli हो, लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि ना केवल खिलाड़ी बल्कि जो मैनेजमेंट है जो टीम के साथ है और फैंस सभी यही चाह रहे हैं कि आखिरकार वो ट्रॉफी अब बैंगलोर अपने नाम करे जिसका virat kohli, फ्रेंचाइजी और फैंस पहले सीजन से इंतजार कर रहे हैं। पिछले कुछ सीजन से आरसीबी की बल्लेबाजी को लेके एक सवाल हमेशा उठता था कि आखिर केवल virat kohli और एबी डिविलियर्स ही क्यों, बाकी बल्लेबाज उनका क्यों नहीं साथ दे पा रहे हैं लगातार रन बनाने के मामले में। पिछले सीजन devdutt padikkal ने जिस तरीके से अपने आईपीएल करियर की शुरुआत की, आरसीबी के फैंस उनसे बहुत खुश नजर आए। इस साल आरसीबी ने एक और जवाब ढूंढा उस समस्या का और वो था ग्लेन मैक्सवेल के रूप में। सबसे ज्यादा रन बनाए उन्होंने इस सीजन आरसीबी के लिए और अपनी नई फ्रेंचाइजी के साथ एक अलग रूप में नजर आए हैं। पंजाब के साथ जो उनका वो एक सीजन था दो हज़ार चौदह में, बिल्कुल वैसे ही रंग रूप में नजर आए हैं। एक सौ सैंतालीस से ज्यादा की उनकी स्ट्राइक रेट रही है। लेकिन अब दिक्कत अलग है और वो ये है कि दोनों ओपनर्स devdutt padikkal और virat kohli लीग स्टेज के खत्म होते होते उस फॉर्म में नहीं है जिसके लिए वे जाने जाते हैं। virat kohli ने दो अर्धशतक जरूर जड़े यूएई लीग की शुरुआत में, लेकिन उसके बाद जैसे उनके विकेट जल्दी गिरने चालू हुए, फैंस वापस से घबराने लगे। एबी डिविलियर्स को उतनी गेंद खेलने का मौका नहीं मिला है, लेकिन जब वो बल्लेबाजी कर रहे हैं तब उतने कंफर्टेबल नहीं नजर आए हैं। के एस भरत के रूप में एक बेहतरीन युवा बल्लेबाज मिला है आरसीबी को इस सीजन, जिन्होंने ना केवल दिल्ली के खिलाफ वो मैच जिताया बल्कि, और आप याद करें कि एबी डिविलियर्स पिछले मुकाबले में आखिरी गेंद पर छक्का मार के मैच नहीं जिता पाए थे, के एस भरत ने वो किया। लेकिन फिर भी जब भी नंबर तीन पर बल्लेबाजी करने आए हैं, मूल्यवान रन जोड़े हैं टीम के टोटल में।
एक तथ्य जो आरसीबी के फैंस को थोड़ा और सकारात्मक भावना देगा प्लेऑफ्स की शुरुआत से पहले, वो ये है कि उस बानवे रन के मैच के बाद जब वो ऑल आउट हो गए थे कोलकाता के खिलाफ, तब से जो छह मुकाबले खेले हैं आरसीबी ने यूएई में, उनमें पांच मैचों में डेढ़ सौ रन का आंकड़ा पार किया है, जो मुश्किल रहा है सभी फ्रेंचाइजीज के लिए इस यूएई लीग में। शाहबाज अहमद के बारे में हम कह सकते हैं कि उन्होंने गेंद के साथ ही नहीं बल्ले के साथ भी दिखाया है कि वो आरसीबी के लिए मैच विनर हो सकते हैं। और वैसे ही ग्लेन मैक्सवेल के लिए आप कह सकते हैं कि बल्ले के साथ तो वो मैच विनर रहे ही हैं, लेकिन गेंदबाजी में एक अच्छा ऑप्शन है virat kohli के लिए, जिसका वो काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल करते नजर आ रहे हैं। अब गेंद के साथ भी एक बड़ी समस्या थी जिसका निवारण ढूंढना था बैंगलोर को इस सीजन। युजवेंद्र चहल उनके एम वी पी रहे हैं विकेट निकालने के मामले में, लेकिन ऐसा करते वो अक्सर अकेले ही नजर आए बैंगलोर के लिए, और आरसीबी को एक और ऐसा गेंदबाज चाहिए था जो लगातार विकेट निकाल सके। वॉशिंगटन सुंदर टीम का हिस्सा नहीं थे, यूएई लेग से पहले वो बाहर हो गए थे चोट के चलते। युजवेंद्र चहल भारत में जो मैच हुए थे उनमें अच्छे फॉर्म में नहीं नजर आए, लेकिन आरसीबी का जो एम वी पी रहा है उसने उनके लिए दिक्कतें कम की है। harshal patel तीस विकेट निकाल चुके हैं लीग स्टेज में, और ड्वेन ब्रावो का जो आईपीएल रिकॉर्ड है एक सीजन में सबसे ज्यादा विकेट लेने का, उससे केवल दो सफलताएं दूर है। और अगर उनके फॉर्म की बात करेंगे तो उनका साथ इस यूएई लेग में युजवेंद्र चहल ने दिया है, जो कि वापस उस फॉर्म में आ गए हैं जिसके लिए वो जाने जाते हैं। mohammed siraj एक अलग गेंदबाज हैं अब, विश्व स्तरीय गेंदबाज, जिन पर आप संदेह ना ही करें तो ठीक रहेगा, क्योंकि वो अपने स्पेल के चलते टीम को जीत दिला सकते हैं। तो क्या आरसीबी इस साल, मतलब हर साल ये सवाल पूछा जाता है, लेकिन कुछ अलग नजर आई है टीम इस सीजन। मुंबई के खिलाफ दो मैच जीते, दिल्ली के खिलाफ दो मैच जीते, और जो आखिरी मुकाबला जीता, बड़े प्रदर्शन किए हैं और दबाव में बेहतरीन प्रदर्शन किया है। और उनके फैंस भी यही चाहेंगे कि प्लेऑफ्स में भी उनकी टीम बिल्कुल वैसा ही करे, क्योंकि अगर ट्रॉफी को अपने नाम करना है तो लगातार तीन मैच जीतने होंगे। मुश्किल है, लेकिन आरसीबी की कहानी आसान कब रही है।